हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rs creation study channel में। तो आज हम लोग जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं Meg04 का, जो कि ब्लॉक सेकंड से है, यूनिट फर्स्ट का टॉपिक, जिसका टाइटल है three periods the making of English. तो आज हम लोग जो है इंग्लिश लैंग्वेज की हिस्ट्री डिस्कस करेंगे, इंग्लिश लैंग्वेज जो है बनी कैसे वो डिस्कस करेंगे, और इसके जो मेन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट तीन पीरियड्स हैं उनको बारी बारी से डिस्कस करेंगे। जो फर्स्ट पीरियड है वो है old english period, जो कि 450 से स्टार्ट हो जाता है और 1100 सेंचुरी तक रहता है। इसके बाद है सेकंड पीरियड, जो कि है मिडल इंग्लिश पीरियड, जो कि 1100 सेंचुरी से स्टार्ट होता है और 1500 सेंचुरी तक जो है रहता है। इसके बाद जो है थर्ड पीरियड स्टार्ट हो जाता है मॉडर्न इंग्लिश पीरियड, जो कि 1500 सेंचुरी से स्टार्ट होता है और प्रेजेंट डे में आज भी जो है जो चल रहा है मॉडर्न इंग्लिश पीरियड ही है। तो इस वीडियो में हम लोग जो है जो फर्स्ट है old english period उसको डिस्कस करेंगे और बाकी के जो दो पीरियड्स हैं इनको जो है नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे, क्योंकि एक वीडियो जो है बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी अगर इन तीनों को मैं जो हूँ एक ही वीडियो में डिस्कस करूँगी, इसलिए हम इनको जो है बारी बारी से एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो ये जो old english period है इसकी शुरुआत जो है फिफ्थ सेंचुरी से होती है, लेकिन हम जो है इस old english period को स्टार्ट करने से पहले जो 450 से पहले का टाइम पीरियड है, फिफ्थ सेंचुरी से पहले का टाइम पीरियड है, उसके बारे में थोड़ा सा जान लेंगे, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पता कर लेंगे, तभी हमें जो है जो आगे चीज़ें हैं फिफ्थ सेंचुरी से आगे जो चीज़ें होगी वो समझ में आएगी। तो इसलिए पहले मैं आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताऊंगी, उसके बाद हम जो है old english period को डिस्कस करेंगे। तो स्टार्टिंग होती है केल्ट्स ट्राइब से। ये ट्राइब जो थी ब्रिटेन में सबसे पहले रहती थी, बहुत पहले से रहती थी, और इन्हें जो थे ब्राइथॉन्स भी बोला जाता था और इन्हीं के नाम से जो है इस जगह का नाम ब्रिटेन पड़ा था। ये तो पता नहीं ये लोग यहाँ पर रहते कब से थे, लेकिन ये पता है कि ये लोग जो थे सबसे पहले यहाँ पर रहते थे ब्रिटेन में। फिर इनके बाद जो है रोमन्स यहाँ पर आते हैं और ये जो रोमन्स हैं ये रोम से आए थे और ये लोग जो है 43 से लेकर के 410 एडी तक यहीं पर रहते हैं। रोमन्स ने ब्रिटेन पर काफ़ी लंबे टाइम तक राज किया। इस टाइम तक इंग्लैंड नहीं बना था, इसका इस जगह का नाम इंग्लैंड नहीं पड़ा था, क्योंकि इंग्लैंड जो है बाद में पड़ता है, वो मैं बताऊंगी कैसे पड़ता है आगे। तो ब्रिटेन ही था इस जगह का नाम। तो ये जो रोमन्स थे ये ब्रिटेन में थे, लेकिन इस टाइम पिक्ट्स ट्राइब्स थी, एक बहुत ही जंगली ट्राइब थी, ये जो थी ब्रिटेन के ऊपर बहुत सारे हमले कर रहे थे बार बार इस टाइम। तो जब तक रोमन्स ब्रिटेन में थे ये लोग इस पिक्ट्स ट्राइब का सामना जो थे डटके कर रहे थे, और रोमन्स ने इनके हमले से बचने के लिए एक हेड्रियन वॉल भी बनाई थी। और ये लोग रोमन्स क्योंकि ब्रिटेन में रहते थे, लेकिन ये जो थे अपने साथ लैटिन लैंग्वेज लेकर के आए थे, ये लोग लैटिन लैंग्वेज बोलते थे और लिखते थे। लेकिन तभी क्या हो जाता है, रोम पर जो है अटैक होना स्टार्ट हो जाते हैं और जो रोम का किंग होता है हॉनरियस, वो इन रोमन्स को जो है वापस रोम में बुलवा लेता है ब्रिटेन से और ये जो रोमन्स है इनको यहाँ से जाना पड़ता है। तो जैसे ही ये जो रोमन्स है ये ब्रिटेन से चले जाते हैं तो पिक्ट्स के जो अटैक हैं वो कैल्ट्स ट्राइब्स के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाते हैं और ये जो कैल्ट्स ट्राइब्स होती है ये अकेले इन अटैक्स का सामना नहीं कर पाती है क्योंकि इनमें जो है इतनी हिम्मत नहीं होती है, ये इतने ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होते हैं। तो इन कैल्ट्स ट्राइब्स के लोगों ने जो है इन अटैक्स का सामना करने के लिए तीन जर्मेनिक ट्राइब्स थी उनसे हेल्प मांगी, जो थी एंगल, सेक्शन और जूट्स। तो उस टाइम ये तीन ट्राइब्स जो थी नॉर्दर्न जर्मनी और सदर स्कैंडिनेविया से जो है ब्रिटेन आई थी समुद्र के रास्ते से और ये जो थी फिफ्थ सेंचुरी का टाइम था। तो अब यहाँ पर आप आयरनी देखिए, जिन्हें इन कैल्ट्स ट्राइब्स के लोगों ने जो है हेल्प के लिए बुलाया था ब्रिटेन में, तो उन्हीं ट्राइब्स ने, ये जो जर्मेनिक ट्राइब्स थी उन्होंने धीरे धीरे जो है ये इस कैल्ट्स ट्राइब्स के लोगों को जो है लड़ करके बाहर निकालना स्टार्ट कर दिया। और ये जो कैल्ट्स ट्राइब्स के लोग थे इनको ब्रिटेन छोड़ करके वेल्स, आयरलैंड, स्कॉटलैंड जैसी जगहों पर जा करके बसना पड़ा, मतलब इनको जो ब्रिटेन है वो छोड़ना पड़ा। और इन तीन ट्राइब्स में से ये जो दो ट्राइब्स थी एंगल्स और सेक्शंस, इन्होंने आने वाले 600 सालों तक जो है ब्रिटेन में राज किया, क्योंकि इनका जो नंबर था वो ज़्यादा था और ये दोनों ट्राइब्स जो थी बहुत ज़्यादा पावरफुल थी। लेकिन ये जो जूट्स ट्राइब्स थी इनकी संख्या कम थी और इन्होंने जो है टाइम के साथ साथ जो है ये लोग वहाँ से जाने भी लगे और कम भी हो गए, तो ये ज़्यादा पावरफुल नहीं थी इनमें से। तो ये दो बहुत ज़्यादा पावरफुल थी और क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पावरफुल थी और एंगल्स तो सबसे ज़्यादा पावरफुल थी, तो एंगल्स के नाम पर ही जो ब्रिटेन का नाम है वो इंग्लैंड पड़ा, मतलब एंगल्स लैंड, एंगल्स की लैंड से ही इंग्लैंड बना। तो अब जैसे ही ये जो एंगल्स और सेक्शंस और जूट्स थे ये लोग ब्रिटेन में आए, तो ये लोग जो थे जर्मेनिक लैंग्वेज भी अपने साथ लेकर के आए और बहुत सारी जो लैंग्वेज थी वो इनकी लैंग्वेज का इन्फ्लुएंस जो है ब्रिटेन के ऊपर पड़ा। तो ये जो जर्मेनिक लोग थे जो कि नॉर्दर्न जर्मन से आए थे, ये लोग बोलते थे ओल्ड इंग्लिश, इन्हीं की लैंग्वेज को जो है ओल्ड इंग्लिश कहा जाता था, क्योंकि जो ओल्ड इंग्लिश को आज आप देखोगे और जो जर्मन की लैंग्वेज है वो एक दूसरे के साथ काफ़ी मैच करती है। अगर आप जो है कोई ओल्ड टेक्स्ट पढ़ोगे ओल्ड इंग्लिश का, और ओल्ड इंग्लिश जो है आज के जो मॉडर्न इंग्लिश स्पीकर है उनको ज़रा भी समझ में नहीं आएगी, उनको बिल्कुल समझ में नहीं आएगी, क्योंकि ओल्ड इंग्लिश और जो मॉडर्न इंग्लिश है उसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। तो अब जो है Old english period जो है स्टार्ट हो जाता है और ये होता है फिफ्थ सेंचुरी से, फोर फिफ्टी से। तो अब जब यहाँ पर जो है एंगल्स और सेक्शंस ने रहना जो है स्टार्ट कर दिया था फिफ्थ सेंचुरी से और ओल्ड इंग्लिश स्टार्ट हो जाती है, तो Old English Language जो थी उसको वेस्ट जर्मेनिक लैंग्वेज भी हम बोल सकते हैं, क्योंकि जर्मेनिक लैंग्वेज का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस था तब की इंग्लिश में। तो ये बोली जाती थी जिस नाम, जिस एरिया को आज हम जो है इंग्लैंड नाम से जानते हैं वहाँ पर, और उस एरिया में कब बोली जाती थी ये? फिफ्थ से लेकर के इलेवेंथ सेंचुरी के दौरान बोली जाती थी। लेकिन ओल्ड इंग्लिश को लिखना जो है बहुत ज़्यादा लेट स्टार्ट हुआ है, एट्थ सेंचुरी में स्टार्ट हुआ है। बोलना है फिफ्थ सेंचुरी से स्टार्ट हो गई है, लेकिन एट्थ सेंचुरी तक ये जो है राइटिंग में डेवलप नहीं हुई थी, ये जो है लिखना बाद में स्टार्ट हुई है काफ़ी लेट। इसी कारण से जो है इस पीरियड में जो है बहुत कम टेक्स्ट है, जो कि लिटरेरी टेक्स्ट बहुत कम जो है सर्वाइव कर पाए हैं। और ये जो लैंग्वेज थी ना, इसमें क्योंकि आप जानते होंगे कि जब एक बड़ी लैंग्वेज बनती है तो वो छोटी-छोटी डायलेक्ट्स को मिला करके ही बनती है। तो इस ये जो ओल्ड इंग्लिश थी इसके पास जो थे चार डायलेक्ट्स थे। एक था नॉर्थम्ब्रियन और दूसरा था मर्सियन, तीसरा था कैंटिस और चौथा था वेस्ट सेक्शन। और ये जो वेस्ट सेक्शन था इसमें बहुत ज़्यादा टेक्स्ट लिखे गए थे, सबसे ज़्यादा टेक्स्ट जो थे वो इसी लैंग्वेज, इसी डायलेक्ट में लिखे गए थे, वेस्ट सेक्शन में। इनमें भी लिखे जाते थे लेकिन वेस्ट सेक्शन में सबसे ज़्यादा लिखे गए थे। तो ये जो फोर डायलेक्ट्स ओल्ड इंग्लिश में उस टाइम यूज़ की गई थी, तो ये इसीलिए था क्योंकि ये जो एंगल सेक्शन और जूट्स थे ये लोग भी डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस से आए थे और ये लोग भी अलग अलग ट्राइब्स थी, ये लोग एक जगह से नहीं आए थे उठ करके, तो इसीलिए इनके जो डायलेक्ट्स थे वो डिफरेंट डिफरेंट थे। इसी कारण से जो है बहुत सारे डायलेक्ट्स को मिला करके जो है ये ओल्ड इंग्लिश बनी थी, मतलब बहुत सारी जर्मेनिक लैंग्वेज को मिला करके ओल्ड इंग्लिश बनी थी। तो अब एंगल्स और सेक्शन तो यहाँ आकर के बस गए थे, लेकिन इसके बाद सिक्स्थ सेंचुरी में क्या होता है, सेंट ऑगस्टिन नाम के एक धर्म गुरु होते हैं जो कि धर्म का प्रचार कर रहे होते हैं। तो ये यहाँ पर आते हैं इंग्लैंड में और यहाँ पर जो है कन्वर्जन करते हैं, लोगों में जो है क्रिश्चियनिटी का जो है धर्म प्रचार करते हैं और लोग जो है अपना धर्म परिवर्तन भी करते हैं, चेंज भी करते हैं क्रिश्चियनिटी में। तो ये जो है 597 में आते हैं और क्रिश्चियन धर्म का प्रचार जब ये करते हैं तो क्रिश्चियन धर्म को लोग अपनाने लगते हैं। तो क्योंकि इनकी जो लैंग्वेज थी ये लैटिन थी, तो इंग्लैंड में लैटिन लैंग्वेज की एंट्री जो है दोबारा से होती है। एक बार रोमन्स के साथ आई थी और दूसरी बार फिर से अब जो है ये क्रिश्चियनिटी के साथ आती है लैटिन लैंग्वेज, और लैटिन के साथ जो है ग्रीक भी आती है। तो लोग जो है यहाँ पर लैटिन और ग्रीक की बुक्स पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि बाइबल भी जो थी लैटिन में ही लिखी गई थी पहले, इसको बाद में ट्रांसलेट किया गया है इंग्लिश में। तो वो जो बुक्स थी वो लोगों ने पढ़ना स्टार्ट कर दी। तो वहाँ के लोगों की जो ओल्ड इंग्लिश थी उसके अंदर जो है लैटिन भी, लैटिन के वर्ड भी इन्वॉल्व होना स्टार्ट हो गए, क्योंकि लैटिन जो थी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल लैंग्वेज थी उस टाइम की और लैटिन को हर कोई पढ़ा लिखा व्यक्ति जानता था। आज भले ही लैटिन लैंग्वेज डेड है, लेकिन लैटिन लैंग्वेज से जो है बहुत सारी लैंग्वेज बनी हुई है, इंग्लिश ही नहीं बहुत सारी लैंग्वेज में जो है लैटिन लैंग्वेज में अपना अपना कंट्रीब्यूशन दिया है उनको बनाने में। तो लैटिन लैंग्वेज जो थी बहुत ही ज़्यादा फेमस लैंग्वेज थी।
तो अब लैटिन का जो इन्फ्लुएंस है वो ओल्ड इंग्लिश में बढ़ना स्टार्ट हो जाता है धीरे धीरे। अब जो है एट्थ, नाइन्थ और टेंथ सेंचुरी में क्या होता है, जो स्कैंडिनेवियन इन्वेजन स्टार्ट हो जाता है, मतलब जो वाइकिंग्स और डेन्स होते हैं वो ब्रिटेन पर आकर के जो है हमला करने लग जाते हैं। ये जो वाइकिंग्स और डेन्स होते थे ये एक तरह से समुद्र के रास्ते से आते थे और ये जो थे लोगों को लूट के चले जाते थे, उनको मारते थे, काटते थे। और ये जो वाइकिंग्स लोग होते थे ये बहुत ज़्यादा वाइल्ड लोग होते थे, खून खराबे वाले लोग होते थे और इनका जो बर्ताव था वो बहुत ही बुरा होता था लोगों के साथ। ये बहुत ज़्यादा पावरफुल थे, इनकी लड़ने की टेक्निक्स बहुत ज़्यादा फेमस थी और वाइकिंग्स के ऊपर एक बहुत ही फेमस शो भी बना हुआ है जो कि इसके मतलब हिस्ट्री को बताता है, तो आप उस शो को भी देख सकते हैं ये जानने के लिए कि वाइकिंग्स कौन होते थे। ये एक तरह से समुद्री लुटेरे होते थे जो समुद्र के रास्ते से आते थे, लेकिन ये जो थे इनका इनका जो इंटेंशन होते थे वो ब्रिटेन में बसने के नहीं होते थे, ये वहाँ पर जो है बसने के लिए नहीं जाते थे, ये सिर्फ लूट पाट के लिए जाते थे और लोगों को मार के वापस आ जाते थे। लेकिन क्योंकि इनका जो इन्फ्लुएंस था वो भी इंग्लिश लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा था, क्योंकि ये बार बार जा रहे थे और कुछ लोग तो इवन बीच बीच में वहाँ पर जाकर के बाद में जो है इन्होंने बसना भी स्टार्ट कर दिया वहाँ पर। पहले तो इनका ऐसे इंटेंशन नहीं थे वाइकिंग्स और डेन्स के, लेकिन बाद में जो है इनका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस पड़ा इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर। और ये लोग भी जो थे, जो जैसे कि एंगल्स और सेक्शंस बोलते थे जर्मेनिक लैंग्वेज, तो इनमें भी बहुत से लोग जो थे जर्मेनिक लैंग्वेज ही बोलते थे। तो इसीलिए इंग्लिश में जो है जर्मेनिक लैंग्वेज का जो कंट्रीब्यूशन है वो 26% है और लैटिन का जो है 29% है। तो बहुत बड़ा हिस्सा जो है इन दोनों लैंग्वेज ने जो है लैट लैटिन और जर्मेनिक लैंग्वेज ने इंग्लिश को दिया हुआ है, इंग्लिश में इनका बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन है। तो ये जो एंगल्स और सेक्शंस होते हैं ये लोग जो है अडॉप्ट कर लेते हैं the style of script of Irish missionaries, मतलब आयरस मिशनरीज जैसे अपनी बुक्स का स्टाइल रखती थी उसको जो है अडॉप्ट कर लेते हैं ये लोग। सच एज फॉर एग्जांपल जो एक स्टाइल है वो है इंसुलर हाफ अनसियल, तो ये एक स्टाइल है जो मैंने यहाँ पर पिक्चर लगाई हुई है, ऐसे लेटर्स लिखे जाते हैं इस स्टाइल में, तो इस स्टाइल को अडॉप्ट कर लेते हैं। और इस इस स्टाइल को जो है जो लैटिन बुक्स भी इसी स्टाइल में लिखी जाती थी उस टाइम, लैटिन वालों ने भी इस स्टाइल को अडॉप्ट किया था। तो हम जानते हैं कि जो एंगल एंगल्स और सेक्शंस लोग थे उन्होंने लिखना जो है रोमन मिशनरीज से सीखा था, रोमन के लोगों से सीखा था जो लैटिन लिखते थे, और इसीलिए जो है इंग्लिश लैंग्वेज जो है यूज़ करती है जो 26 जो इसमें अल्फ़ाबेट है कॉन्सोनेंट और वॉबल्स, वो लैटिन अल्फ़ाबेट है, मतलब इंग्लिश के अपने अल्फ़ाबेट नहीं है, वो लैटिन लैंग्वेज के अल्फ़ाबेट है। इसलिए मैंने बोला कि लैटिन लैंग्वेज ने जो है बहुत ज़्यादा हेल्प की है इंग्लिश को जो है डेवलप होने में। तो शुरुआत में जब ओल्ड इंग्लिश का पीरियड जो है स्टार्ट ही हुआ था तो बिगनिंग में there were very few words in general use, बहुत ही कम वर्ड्स थे। आज जैसे कि इंग्लिश के पास जो है शब्दों का पूरा भंडार पड़ा हुआ है, लेकिन उस टाइम ऐसा नहीं था। तो हम देख लेते हैं कि इंग्लिश में क्या था और क्या नहीं था उस टाइम। और इंग्लिश जो है ओल्ड इंग्लिश मॉडर्न इंग्लिश से किस तरह से जो थी अलग थी। तो ये देखिए इस साइड मैंने जो है जो वर्ड्स लिखे हुए हैं वो मॉडर्न इंग्लिश के वर्ड लिखे हुए हैं और जो ओल्ड इंग्लिश में वर्ड्स लिखे जाते थे वो इस साइड लिखे हुए हैं। तो आप स्पेलिंग देख सकते हैं, स्पेलिंग में ही कितना ज़्यादा अंतर है। जैसे फादर की स्पेलिंग आज जो है F A T H E R होती है, लेकिन उस time F A E D E R होती थी। मदर की एम ओ डी ओ आर होती थी, ब्रदर की B R O T H O R होती थी। सिस्टर की देखिए कितनी ज़्यादा डिफरेंट होती थी, S W E O S T O R. Daughter की देखिए कितनी ज़्यादा डिफरेंट होती थी, मैन की स्पेलिंग जो है एम ओ एन होती थी, लेकिन आज हम जो है एम ए एन लिखते हैं। और उस टाइम जो थे दो ही डेमोस्ट्रेटिव थे, जैसे दैट और दिस ही थे। और दैट को भी कैसे लिखते थे, T H A E T और एस ई और एस ई ओ, मतलब ऐसे ऐसे लिखा करते थे दैट को भी। और दिस को लिखते थे टी एच ई एस और टी एच ई ओ एस, ऐसे लिखा करते थे ओल्ड इंग्लिश में। इसलिए ओल्ड इंग्लिश जो है बहुत ज़्यादा डिफरेंट थी। और there were no a and the, जो आर्टिकल्स होते थे वो नहीं होते थे ए और द आर्टिकल. तो आप सोच रहे होंगे कि अब जो है द गुड मैन कैसे लिखते थे उस टाइम, तो द गुड मैन जो है वो ऐसे लिखते थे, दैट लिखते थे आगे, जैसे एस ई लिखा हुआ है तो इसका मतलब है जो मैंने मीनिंग है वो ब्रैकेट में लिखा हुआ है दैट. और गुड मैन की स्पेलिंग देखिए G O D A M O N होती थी। तो ए गुड मैन कैसे लिखते थे, तो ए गुड मैन ए की जगह जो थे एन लिखते थे, मतलब एन का मतलब होता था उस टाइम एक, तो आज भी एक ही होता है इसका मतलब। तो ये देखिए जो गुड मैन की स्पेलिंग तो आपको मैंने पहले ही बता दी। तो इतना ज़्यादा डिफरेंस था ओल्ड इंग्लिश और न्यू आज की जो मॉडर्न इंग्लिश है उसमें। और उस टाइम जो वर्ब्स होती थी उनके सिर्फ दो ही टेंसेज होते थे, आज तीन होते हैं ना। प्रेजेंट और फ्यूचर को जो है एक ही समझा जाता था और पास्ट जो है एक होता था, तो दो ही टेंसेज होते थे। और आगे देखिए अर्थ, अर्थ की स्पेलिंग देखिए कैसे लिखी हुई है, E O R T H E, और अर्थ को जो है फेमिनाइन समझा जाता था। लैंड की स्पेलिंग देखिए कैसे लिखी हुई है, और लैंड को जो है न्यूट्रल समझा जाता था। तो जो सन है उसको फेमिनाइन समझा जाता था, मून को जो है मैस्कुलाइन समझा जाता था, मतलब इनको जो है कौन सी कैटेगरी में रखा जाता था उस टाइम। तो ये आप देख सकते हैं कि स्पेलिंग में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। तो old english period के टाइम में जो है जो एंगल्स और सेक्शन थे उन्होंने एपिक पोइट्री लिखना स्टार्ट किया, सरमन्स, रिडल्स और बाइबल का ट्रांसलेशन किया लैटिन से इंग्लिश में, और एंड एंड में उन्होंने जो है हिस्ट्री लिखना भी स्टार्ट किया। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने लिखना स्टार्ट की। तो ओल्ड इंग्लिश के लगभग जो है फिर भी 400 वर्क ही सर्वाइव कर सके हैं आज तक, मतलब इतने ही वर्क आपको ओल्ड इंग्लिश के मिलेंगे। और अब हम जो है मोस्ट फेमस वर्क देख लेते हैं ओल्ड इंग्लिश के जो सर्वाइव कर गए हैं, जो जो है सर्वाइव कर चुके हैं और आज जो है वो प्रेजेंट है। तो जो फर्स्ट है वो है एपिक पोइम बेओवुल्फ। तो ये जो वर्क है ये बहुत ही फेमस वर्क है। ये इसलिए फेमस वर्क है क्योंकि ये जो था ये पूरा मिला था लिटरेचर में, पहला वर्क था जो पूरा मिला था ओल्ड इंग्लिश का। और इसका जो था, इस पोइट्री का जो पोइट है उसका कोई पता नहीं है क्योंकि वो अननोन थे। इसके ये जो टेक्स्ट मिला था इसके ऊपर कोई नाम भी नहीं था, इसका नाम भी जो है क्योंकि इस पोइट्री में जो मेन कैरेक्टर था उसका नाम बेओवुल्फ था, तो उसी से इसका नाम भी जो है बेओवुल्फ तभी रखा गया है इस पोइम का नाम। तो एलिजीज पोइम्स भी लिखी गई थी इस टाइम में, the wanderer, the seafarer, wife laments and husband message. और इसके बाद जो है दो वॉर पोइट्रीज भी है जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, battle of Maldon and the battle of Brunanburh. तो ये जो थी बहुत ही ज़्यादा फेमस वर्क थे ओल्ड इंग्लिश के। और उस टाइम जो थी हीरोइक पोइट्रीज लिखी जाती थी और रिलीजियस पोइम्स लिखी जाती थी, सैड पोइम्स लिखी जाती थी। तो ऐसे वर्क उस टाइम जो थे लिखे जाते थे। तो old english period जो था वो मल्टीलिंगुअल पीरियड था क्योंकि बहुत सारी लैंग्वेजेस का जो यूज़ था वो एक साथ हो रहा था लगातार। तो यहाँ पर ये जो चार्ट आपके सामने प्रेजेंट है ये आज की इंग्लिश का है, मॉडर्न इंग्लिश का, कि कौन सी लैंग्वेज का कितना परसेंट कंट्रीब्यूशन इंग्लिश में है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लैटिन का 29%, तो ये old english period में आ चुकी थी ब्रिटेन में। और जर्मेनिक लैंग्वेज का 26% है, ये भी जो थी एंटर कर चुकी थी old english period में ही। ग्रीक का जो है 6% है, ये भी कुछ हद तक एंटर कर चुकी थी। अदर लैंग्वेजेस 6% है। तो जैसे जो केल्टिक ट्राइब्स थी, सबसे पहली ट्राइब, उनकी लैंग्वेज थी केल्टिक्स, तो उसका बहुत कम इन्फ्लुएंस था, लेकिन इन्फ्लुएंस था, जैसे कि प्लेसेस के नेम थे। और उसके अलावा आज मॉडर्न इंग्लिश में जो है सिर्फ ट्वेंटी वर्ड जो है उस लैंग्वेज के जो है यूज़ किए जाते हैं इंग्लिश में। तो बहुत कम इन्फ्लुएंस था, लेकिन था इन्फ्लुएंस। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे मिडल इंग्लिश पीरियड, और देखेंगे मिडल इंग्लिश पीरियड में जो फ्रेंच लैंग्वेज है वो कैसे आती है ब्रिटेन में और कैसे इतना बड़ा इन्फ्लुएंस जो है 29% इन्फ्लुएंस है इंग्लिश में फ्रेंच का, तो कैसे इतना बड़ा इन्फ्लुएंस जो है इंग्लिश पर छोड़ जाती है और कैसे जो है वहाँ पर जो है एक फ्रांस का जो राजा होता है, किंग होता है विलियम, वो जो है इंग्लैंड को हरा देता है और वहाँ पर जो है अपनी सत्ता स्थापित कर देता है, वहाँ पर राज करता है। तो ये थी इस वीडियो की एंडिंग। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.